पोलार्ड का मुम्मा इंडियन्स के लिए IPL करिया रोहिष शर्मा जे पहले शुरू हो गया था रोहिष शर्मा ने आज तक जितनी मैच मेनिंग पारिया मुम्मा इंडियन्स के लिए खेली होंगे उससे पाच कुना ज्यादा पोलार्ड ने खेली है पॉलार्ड ने चिन्नई के खिलाफ इन 13 सालों में कम से कम 13 मैच सिर्फ अपने ही दम पे चिताए है ये पॉलार्ड की एक सबसे बड़ी अचीवमेंट रही कि IPL की सबसे मजबूट टीम रही जो लगातार 2008 से 49 सूपर किंग्स उसके खिलाफ उनका प्रदर्शन हमेशा अच्छा रहा बाकी और टीमों के खिलाफ भी उन्होंने काफी अच्छे रन बनाए और एंड में आके तेज रन बनाने के लिए वो जाने गए लेकिन अब मॉंबई इंडियन्स जब उन्हें रिटेन नहीं कर रही थी इस बात की उम्मीद थी कि पोलार्ड ओक्षन में जाएंगे और ओक्षन में उनको कोई ना कोई टीम डेट दो करोड़ रुपए में खरीद ही लेगी लेकिन ऐसा लगता है कि उनको एक अच्छा ओफर मिल गया मॉंबई इंडियन्स से वो मॉंबई इंडियन्स की फ्रेंचाइजी की दूसरी टीम M.I. Emirates के लिए खेलेंगे एज़ा बैट्स में और वहीं जिर्फ एज़ा बैट्स में नहीं वो उस टीम के कैप्टन भी होंगे और यहाँ पर वो बैटिंग कोच बन रहे हैं मॉंबई इंडियन्स के तो इससे बढ़िया तो कोई बात ही नहीं हो जकती पोलार्ट के लिए उनको जितने पैसे की उमीद थी कि वो किसी और टीम के लिए 14 मैच केल कर कमाएंगे उससे जदा मॉंबई इंडियन्स उन्हें पैसे दे देंगे मॉंबई इंडियन्स उन्हें रिलीज करके कुछ पैसा भी अरजित कर लेंगे जिसके बाद वो बाकी खिलाडियों को उससे खरीद लेंगे दोनों के लिए अच्छी सिच्वेशन रही और एंड में पोलाइट केरीबियाई क्रिकेटर है और केरीबियाई क्रिकेटर को खेलने से ज़्यादा पैसे की वैल्लियू है और इसलिए उन्होंने ये ओफर सुईकार भी कर लिया ओक्षन में जाने के बज़ाए जब उनको बैठे बैठे कोचिंग देने में उतना पैसा मिल जाएगा तो 14 मैच खेलने की क्या ज़रूरत है तो चलिए दोस्तों मैरा उल्दहिया फिलाल इस वीडियो के ले इतना ही आगे भी इसी तरह की वीडियो के लिए पढ़े रहे ये मेरे साथ चैमाता दी